बेटा मेरा वॉइस ऑडिबल है सबको?
Yes sir.
Okay चलो। <clears throat> 17 peoples are been connected. अभी जैसे कि आपको नोटिफिकेशन डाला होता सर ने, है ना, एचओडी सर ने, कि आज से अपने सिक्स सेम के कुछ बेसिक क्लासेस चालू करना है, राइट? अभी आपके दिमाग में क्वेश्चन होगा सर फिफ्थ सेम तो अभी तक खत्म हुआ नहीं, सिक्स सेम शुरू कर रहे हैं, तो इनिशियली कुछ दिन तक आपका ये ब्रिज कोर्स शुरू रहेगा, है ना, तीन चार दिन या जब तक सर बोलेंगे। सो, उसमें हमें थोड़ा सा बेसिक्स देखना है, हर सब्जेक्ट का कुछ बेस होता है। अभी सर हमें पता है कि हमारी कैसी मेमोरीज है, हमें बेसिक कंसेप्ट हमारे कितना क्लियर है, ये तो सबको पता है अपने को, है कि नहीं? तो हमारा जो सब्जेक्ट है अभी we are having only session of half an hour. सभी लोग सुन रहे हैं बेटा, अपना जो टर्म्स एंड कंडीशन है वो एज it is है जो पहले था, है ना। We have to reply to chat window, जो भी क्वेश्चन मैं पूछता हूँ रिप्लाई हमें देना है, ठीक है, आइदर यस और नो के टर्म्स में। तो हमारा जो सब्जेक्ट है that is known as EDTC, है ना, तो आप सब्जेक्ट का नाम नोट डाउन कर सकते हैं, that is known as electric drive and their control. समझ में आ रहा है, electric drives and their control. तो उसका जो बेसिस है that is nothing but your motors. इसके पहले अपन ने right from first year also, second year में भी फोर्थ सेम में आपने मशीन्स वन पढ़ा, फिफ्थ सेम में भी you have undergone through machines two subject. <coughs> तो जहाँ तक ड्राइव्स की बात है उसका बहुत ज्यादा हद तक बेस हम बोल सकते हैं मशीन्स ही है, है ना। तो इसके बारे में हम थोड़ा सा बेसिक्स डिस्कस करेंगे कि आ, क्या है उसका कंसेप्ट, एसी और DC Drive का क्या कंपैरिजन है, है ना, ड्राइव्स की जो कैरेक्टरिस्टिक्स है वो भी सारी चीजें आपने इसके पहले पढ़े हैं, but you might be knowing it और not, I don't know कि कौन सा मोटर कहाँ पे इंप्लीमेंट होना चाहिए, है ना, DC motor, AC motor, कौन सा Drive सिलेक्शन क्राइटेरिया क्या होना चाहिए, ये सारी चीजें हमें अभी तक क्लियर नहीं है। तो वो हम थोड़ा सा बेसिक्स देखने की कोशिश करेंगे, है ना। So I will share you the PPT with relevant topic. आपको पीपीटी दिख रहा है क्या, तो देखना है ना, शेयर कर रहा हूं मैं क्लासिफिकेशन और वो हिसाब से अपन डिस्कस करेंगे। Is it visible to everyone?
Yes sir.
अच्छा ठीक है। सो एज I said, जो इलेक्ट्रिक ड्राइव्स की हम बात कर रहे हैं, तो अगर हमें सिंपली अगर एक <clears throat> Drive के बारे में अगर डिफाइन करना है किसी को, तो Drive यानी क्या, हमने जैसे बोला है कि motors it is only a kind of drive, whether it is operating on AC supply और DC सप्लाई। तो if you can see on the slide और PPT that uh, any motor or any drive, it is been categorized into two types as per the types of supply, that is your AC motor and DC motor, right? So जहां तक AC motor से अल्टरनेटिंग करंट्स की बात कर रहे हैं, तो AC सप्लाई पे वर्क होने वाले हमारे दो मशीन्स है, है ना, that is known as synchronous motor and induction motor, जिससे हम बहुत अच्छे लेवल तक हम हैबिचुअल है, right. Induction motor it is again AC drive which is been very widely and uh, वो तो extensively used in industrial applications, in domestic applications, in other commercial applications also. ठीक है, सो जिसको हम सिंगल फेज और थ्री फेज में डिवाइड कर रहे हैं। This all both the drives you are very much aware about. And as far as DC motor is concerned, we have the two different classifications. That is nothing but separately excited and self-excited. ये वर्ड ये वर्ड भी हमने सुना है सर, टर्मिनोलॉजी हमने ये सुना है, है ना? सेल्फ एक्साइटेड, सेपरेटली एक्साइटेड सुने सर इसके पहले अपन ने, यस और नो? <clears throat> ये टर्मिनोलॉजी सुना है?
Yes sir.
Okay, कोई बता सकता है सेल्फ एक्साइटेड सेपरेटली एक्साइटेड यानी क्या होता है शॉर्ट में? We are not having too much of time, will have an half hour of session only, है ना? बोलिए सारंग राठौर साहब।
सर सेल्फ एक्साइटेड मतलब वो जो खुद से एक्साइट हो जाती है अ,
और सेपरेटली एक्साइटेशन यानी
क्या बोलते हाँ हेलो सर.
सेपरेटली एक्साइटेड यानी what do you mean by separately excited?
Separately excited मतलब उसको बाहर से एक्साइटेड excitation हम प्रोवाइड करना पड़ता है।
Yes, okay fine. So जहां तक हमें डीसी डीसी मशीन या DC मोटर की बात हम करते हैं, ये दो क्लासिफिकेशन हमारा हमेशा होता है बेटा, है ना? Self excited that means the kind of motor, the kind of machine which have its own power of supply, है ना? उसको हमें कुछ एक्सटर्नल अरेंजमेंट देने की जरूरत नहीं पड़ती फॉर इट्स एक्साइटेशन। जैसे DC मोटर में जो फील्ड वाइंडिंग होती है, है ना, फील्ड पोल्स होते हैं, तो मैग्नेटिक फील्ड जनरेट करने के लिए उसके ऑपरेशन के लिए जो हमें सप्लाई लगता है, वो इनपुट सप्लाई हमें बाहर से डिराइव नहीं करना पड़ता। That is having its own uh, uh, source of supply. But as far as uh, if it is the case कि जहां पे उसके फील्ड पोल्स, फील्ड वाइंडिंग हम एक्सटर्नल सोर्स के थ्रू अगर कनेक्ट कर रहे हैं फॉर एक्साइटेशन, तो वो पर्टिकुलर चीज हमारी क्या कहलाएगी? Separately excited motor, right? So <clears throat> so the depending on this two particular thing, the source of supply which has been provided to the DC motor, we have categorized into separately excited and self excited. अब इसको भी हम सेल्फ एक्साइटेड जो है उसको सीरीज, शंट एंड कंपाउंड के हिसाब से डिवाइड करते हैं, एज you all know, है ना? सीरीज, शंट, कंपाउंड होता है DC मोटर में, depending on the what to say the structure of winding, है ना? फील्ड वाइंडिंग और आर्मेचर वाइंडिंग को आप uh, कैसे प्लेस करते हो, कैसे वाउंड कराते हो, तो उसके हिसाब से हम सीरीज, शंट और कंपाउंड में डिवाइड करते हैं। और वही कंपाउंड वाइंडिंग भी हमारी बाद में डिफरेंशियल कंपाउंड, क्यूमुलेटिव कंपाउंड में भी कैटेगराइज्ड होती है, if you all know, right? तो ये हमारा <clears throat> कैटेगराइजेशन है। What my intention is that you should understood the Basic classification of the drives. Before going to the drives you should know the motors, है ना। तो motors का बेसिक फंक्शन हमारा क्या होता है कि जो भी हम इनपुट में ELECTRICAL सप्लाई दे रहे हैं, ELECTRICAL एनर्जी दे रहे हैं, उसको कहीं ना कहीं हमें एक यूजेबल पावर में या कुछ कहीं हम वो यूज कर सकते हैं, आउटपुट कहीं भी यूज कर सकते हैं, वो यूजेबल एनर्जी में कन्वर्ट करता है। That is in form of mechanical power और मैकेनिकल एनर्जी। ये सब कुछ चीज पता है that any motor can convert the ELECTRICAL energy into mechanical energy और mechanical power, with the help of which then we can drive any load, है ना। जैसे uh, uh, क्या बोल सकते हैं, uh, कुछ मशीनरीज है, कुछ हॉइस्ट है, क्रेन्स है, है ना, या कुछ अदर मैकेनिकल लोड है, गियर सिस्टम है, बहुत सारी चीजें हैं जो हम मैकेनिकल पावर के थ्रू Drive कर सकते हैं। तो वहां पे हमें मैकेनिकल की पावर जरूरत पड़ती है, तो that is been provided with the help of either AC drive और DC Drive. तो जैसे हम Drive की बात कर रहे हैं सर, हमारा सब्जेक्ट भी ड्राइव्स है, है ना, तो ELECTRICAL drives and their control, तो वो कंट्रोल वाली चीजें तो हम बाद में देखेंगे। तो हमें बेसिक चीजें ध्यान में आना चाहिए कि हमारे सब्जेक्ट में कंटेंट्स क्या क्या है। समझ में आ रहा है? So as far as contents are concern, इसमें हमें AC DC motor drives देखना है, ठीक है, मोटर्स के कैरेक्टरिस्टिक्स हमें देखना है। We have to study the relay and converters, right? Then we have to study then its traction, है ना। अगर आप सिलेबस का अगर पेज देखेंगे, I can share you it, that is we are having traction motors, then we have the contactors, है ना, and different selection criterias for motors also, ठीक है। तो ऐसे बहुत सारे अलग अलग टॉपिक्स हमारे कैटेगराइज्ड है ये पर्टिकुलर सब्जेक्ट के अंडर में। तो उसके पहले हमें <clears throat> drives की बेसिक डेफिनेशंस और हमें उसका क्लासिफिकेशन समझना है। Then we have to move over to the characteristics. अब जहां तक बेटा Drive की बात हम कर रहे हैं, पीपीटी विजिबल है ना बेटा सबको? PPT is visible to everyone?
Yes sir.
Yes, sir.
Okay okay fine. So जहां तक हम Drive की बात कर रहे हैं, एज लाइक मोटर, Drive भी हमारा एक इलेक्ट्रोमैकेनिकल डिवाइस है। समझ में आ रहा है ना? जब मैं वर्ड बोलता हूँ electromechanical, that means that is the conversion device जो आपके ELECTRICAL एनर्जी को मैकेनिकल एनर्जी में कन्वर्ट कर रहा है, इसलिए हम उसको इलेक्ट्रोमैकेनिकल बोल रहे हैं। वो वर्ड स्पेसिफिक टेक्निकली हम यूज करते हैं हमेशा, ठीक है। So that is been used for the conversion of only ELECTRICAL energy to mechanical energy. तो जैसे हम कोई भी DC मोटर को, एसी मोटर को इनपुट क्या दे रहा है, इनपुट हमेशा उसका क्या रहता है, ELECTRICAL एनर्जी, है ना। सप्लाई देते हैं हम, पावर देते हैं इनपुट में, that is my input. And what you are getting the output, that is nothing but the rotation of shaft, right? The, either it is a AC motor sir or either it is a DC motor, what we get the mechanical power, the rotation of shaft of motor. और वो शाफ्ट को हम कहीं पे भी मैकेनिकल कपलिंग देके we can drive any kind of load as per our requirement.
So as simple as that. तो ये Drive भी हमारा ये इलेक्ट्रोमैकेनिकल डिवाइस है जो हमारे एक फॉर्म ऑफ एनर्जी को, that is ELECTRICAL को, दूसरे फॉर्म में कन्वर्ट करता है, that is specifically in mechanical. समझ में आ रहा है? And the main, the major focus और the major intention is to being, the give the motion और to is to impart the motion to any ELECTRICAL machineries या जो भी लोड हम यूज करते हैं। समझ में आ रहा है ना? तो ऐसे हमारे ELECTRICAL ड्राइव्स पे नंबर ऑफ एप्लीकेशंस अगर आप देखोगे, आप एग्रीकल्चर सेक्टर में जाइए, आप इंडस्ट्रियल सेक्टर में जाइए, है ना, आप कोई ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम ले लीजिए या आपके डोमेस्टिक एप्लीकेशन ले लीजिए, कोई भी छोटे मोटे, तो हर जगह आपको वो Drive का यूज दिखता है, उसका आ, क्या बोल सकते हैं, उसका एप्लीकेशन आपको हमेशा वहाँ पे दिखेगा। समझ में आ रहा है? ऐसे अगर हम एग्जांपल देखने जाएँगे बेटा तो बहुत सारी चीजें है, ड्राइविंग फैंस है, वेंटिलेटर्स है, बहुत सारे कॉम्प्रेसर्स है, समझ में आ रहा है, बहुत सेंट्रीफ्यूगल पंप्स है और बहुत सारे ऐसी चीजें है जहाँ पे हम ये Drive सिस्टम इंप्लीमेंट करके हम उसको लोड को चला सकते हैं। समझ में आ रहा है? So are you getting <coughs> are you getting me the basic concept और डेफिनेशन ऑफ Drive, है ना? बहुत सारे हॉइस्ट होते हैं जो ओवरहेड क्रेन्स आपने देखे होंगे इंडस्ट्रीज में, मटेरियल को उठाने के लिए यूज होते हैं, है ना? रॉ मटेरियल या कुछ भी पार्ट्स को उठाने के लिए जो यूज होता है हॉइस्ट और क्रेन्स, ओवरहेड क्रेन्स, तो उसमें भी हमारे ड्राइव्स लगते हैं। समझ में आ रहा है ना? तो एप्लीकेशन पॉइंट ऑफ व्यू देखोगे तो बहुत सारी चीजें जहाँ पे ये Drive जो है हमारा एक्सटेंसिवली यूज होता है। Now what the concept is कि we have already categorized the drive into AC and DC, but the main question is that sir, where to implement the AC drive and where to implement the DC drive. ये हमारा सबसे बड़ा क्वेश्चन होता है, है ना? सर आपने बोला तो है कि एसी मोटर DC मोटर दोनों हमारे Drive है, बट यूज उसको कहाँ पे कैसे करना, that is also very conceptual part, right? तो अगर आप कैटेगराइजेशन देखोगे, यहाँ पे हमने एसी मोटर या इंडक्शन मोटर के एडवांटेजेस लिखे, समझ में आ रहा है ना? इसको ही हम बेस लेके थोड़ा सा कंपैरेटिव स्टडी करने की कोशिश करेंगे। I don't know how much you remember about your uh, fourth sem ELECTRICAL machines one subject, machines two subject, right? And about uh, uh, A double E subject. अभी अभी तक तो A double E तो सर हट भी गया अभी सेमेस्टर से, है ना? फॉर योर काइंड इंफॉर्मेशन, हमारे सिलेबस में फर्स्ट ईयर में भी A double E subject नहीं है, only B double is there. तो ये चीज हमें आपको समझना है, अपने को समझना है कि कहाँ पे हमें एसी और कहाँ पे और DC Drive अप्लाई करना है। अब यहाँ पे हमने इंडक्शन मोटर को बेसिस लिया, सबसे पहला पॉइंट बोला है कि सिंपल डिजाइन। इसका मतलब क्या है? <clears throat> What do what does it mean for कि जो हमारा एसी Drive होता है वो कंस्ट्रक्शन पॉइंट ऑफ व्यू ज्यादा कॉम्प्लेक्स नहीं है एज लाइक DC मोटर, है ना? आपको सभी को कंस्ट्रक्शन याद है, सबको चीजें पता है, तो I will give only a rough idea, है ना? एक जस्ट ब्रश अप करना है हमें। तो जैसे DC मोटर में आप देखोगे तो ब्रश सिस्टम होता है, कम्यूटेटर होता है, है ना? जो आर्मेचर वाइंडिंग है उसकी भी कॉम्प्लेक्सिटी होती है सर, उसमें भी lap winding, wave winding, simplex winding, है ना?
Double double lap single lap तो वो बहुत कॉम्प्लेक्सिटी होती है। उसके साथ साथ जो कम्यूटेटर सेगमेंट्स होते हैं कम्यूटेटर भी हमारा एक कॉस्टली चीज़ है उसमें, है ना? ब्रश सिस्टम होती है है ना? हमें डीसी सप्लाई एक अलग से लगता है उसमें इनपुट में, क्योंकि डीसी Drive को चलाना है तो डीसी Drive को चलाने के लिए क्या चाहिए सर? डीसी सप्लाई लगता है तो वहाँ पे हमारे पास रेक्टिफायर यूनिट भी चाहिए होता है। तो डिज़ाइन पॉइंट ऑफ़ व्यू देखोगे तो डिज़ाइन पॉइंट ऑफ़ व्यू हमारे पास यहाँ पे बहुत सारे आ, क्या बोल सकते हैं ड्रॉबैक्स आते हैं है ना? डीसी Drive की। इसलिए हमारा एसी Drive ज़्यादा प्रिफरेबल है as compare to DC drive. Then we have inexpensive as I said induction motor की जो ओवरऑल कॉस्टिंग होती है एसी Drive की वो बहुत कम होती है as compare to DC drive. क्योंकि डीसी Drive को चलाने के लिए हमने अभी डिस्कस किए समय सर हम रेक्टिफायर यूनिट लगता है तो उसका भी मेंटेनेंस कॉस्ट वहाँ पे ऐड होता है, उसका भी इनिशियल कॉस्ट ऐड होता है। कम्यूटेटर एक सबसे कॉस्टली चीज़ हमारे पास होती है है ना? उसका अगर वाइंडिंग डिज़ाइन देखोगे लैप और वे वो वाइंडिंग डिज़ाइन या वो वाइंडिंग क्या बोल सकते हैं डिज़ाइन करते टाइम उसका जो रिवाइंडिंग का खर्चा आता है कंस्ट्रक्शन का, वो खर्चा भी ज़्यादा आता है as compare to AC drive और एसी मोटर। तो ये भी हमारा एक एडवांटेज है <coughs> जो हम Drive को कंपैरिजन मोड में ले सकते हैं। That is AC drive is inexpensive as compare to DC drive. Third point we have that is high power to weight ratio. इसका मतलब क्या है sir? High power to weight ratio that means कि जहाँ तक डीसी Drive की हम बात कर रहे हैं तो any machine any motor it is always been designed to to handle some kind of load है ना? उसका हमेशा एक रेटिंग होता है एचपी रेटिंग होता है if you know ठीक है? पावर रेटिंग होता है। तो वो पावर रेटिंग या पावर आउटपुट कहाँ से आता है sir? But of course on the basis of its winding design है ना? उसमें स्लॉट्स कितने हैं सर, उसमें वाइंडिंग के टर्न्स कितने हैं, है ना? उसका आरपीएम कितना है, ये सारे फैक्टर्स होते हैं जिसके थ्रू हम उसका आउटपुट डिसाइड करते हैं, उसका एचपी रेटिंग डिसाइड करते हैं कि कितना पावर आउटपुट वो हमें देगा। तो जब कोई मोटर से या मशीन से हमें आउटपुट बढ़ाना है, जैसे हमारी पावर डिमांड बढ़ रही है, इंक्रीज पावर डिमांड के लिए अगर मैकेनिकल पावर आउटपुट बढ़ाना है तो बट ऑफ कोर्स हमें मोटर के साइज़ में, शेप में चेंजेस करना पड़ता है, है ना? हमें फ़ील्ड पोल्स के साइज़ बढ़ाना पड़ेगा डीसी मोटर में, हमें वाइंडिंग्स नंबर ऑफ़ टर्न्स बढ़ाने पड़ेंगे, स्लॉट्स बढ़ाने पड़ेगा, कम्यूटेटर का साइज़ बढ़ेगा एंड एवरीथिंग। तो ऐसे बहुत सारी चीजें हैं जो मोटर के साइज़ और शेप को हमें मॉडिफाई करना पड़ता है in order to meet that requirement, that power requirement. So that is the case in case of what to say DC motor और DC drive I can say. But as far as AC motor is concerned, वो एसी मोटर में ऐसा नहीं है, है ना? तो एसी मोटर में हमारे पास as you all know single phase और थ्री फ़ेज़ मोटर अवेलेबल है, यस और नो, है ना? इंडक्शन मोटर में हमारे पास सिंगल फ़ेज़ और थ्री फ़ेज़ ये दो अलग अलग टाइप्स अवेलेबल है।
है क्या सर अपन कनेक्टेड है क्या? सो गए पंद्रह मिनट में? यस और no?
Yes sir.
Yes sir.
हाँ वेरी गुड। कैसा सर तीन बज रहे हैं ना, तीन बजे कैसा खाना खा के सोने का टाइम रहता है सर, आप बीच में क्लास में लिंक डाल दिए है कि नहीं? तो that is very, that is not fruitful for us. Okay anyways, so what I mean to say, motor के आउटपुट में का जो पावर है वो पावर रेटिंग अगर बढ़ रहा है तो उसके साथ मोटर के साइज शेप में भी मॉडिफिकेशंस करना होता है। तो ये DC मोटर में करना पड़ेगा सर, बट एसी मोटर में with the same rating, with the same size, we can simply switch from single phase to three phase in order to meet that power requirement. समझ में आ रहा है इसका मतलब क्या है? अगर आउटपुट पावर अगर बढ़ रहा है तो सर मोटर का वेट और साइज उतना कंपैरेटिवली नहीं बढ़ेगा जो DC मोटर में बढ़ रहा था। तो इसलिए हम बोल रहे हैं कि with the same rating and with the same size of the machine, we can generate more power output in case of AC drive, जो हमें DC drive में पॉसिबल नहीं है। समझ में आ रहा है? तो ये हमारा एक एडवांटेज है AC drive का। <clears throat> Then, uh, fourth one, we can have the easy to maintain. I am explaining it one by one. Easy to maintain. इसका मतलब क्या है सर कि जो मेंटेनेंस कॉस्ट रहेगा, जो मेंटेनेंस में जो, फिजिबिलिटी uh, रहेगी, वो फिजिबिलिटी ज्यादा, अवेलेबल है हमारे पास in case of AC drive. So simply हमें मेंटेनेंस में क्या करना पड़ता है सर एसी मोटर में, इंडक्शन मोटर में, एक तो स्लिप रिंग्स अगर ज्यादा, uh, क्या बोल सकते हैं वेयर एंड टीयर हो गए तो वो चेंज करना होता है, ठीक है। या फिर अगर ब्रश सिस्टम अगर आप कार्बन के ब्रशेस यूज करते हो तो वो वियर एंड टीयर की वजह से वो घिस जाता है, वो रिप्लेस करना पड़ता है। That is my frequent maintenance, है ना। ऑयलिंग ग्रीसिंग ये तो हमारा, अ, अ, ये सब हमारा रूटीन मेंटेनेंस में आता है, ठीक है। <clears throat> तो ये हमारा एसी मोटर के केस में ये मिनिमम मेंटेनेंस है। पर DC मोटर में अगर आप जाओगे तो DC मोटर के केस में हमारे पास अलग-अलग फैक्टर्स है कि आपको सर कम्यूटेटर सेगमेंट्स भी देखना पड़ता है, आपको ब्रश का मेंटेनेंस भी करना पड़ता है, है ना। बाद में आपको रेक्टिफायर आप यूज कर रहे हैं तो रेक्टिफायर का भी मेंटेनेंस होता है, उसमें भी मेंटेनेंस कॉस्ट लगता है। तो मेंटेनेंस पॉइंट ऑफ व्यू देखोगे तो DC Drive हमारा उतना प्रिफरेबल नहीं है जितना हमारा एसी Drive है, cost point of view. Are you getting my point? So from initial cost, from, uh, uh, that is capital cost, from, uh, maintenance cost, हमारा एसी Drive ज्यादा प्रिफरेबल है as compared to DC Drive. समझ में आ रहा है? <clears throat> Then we have direct connection to the AC power source. ये पॉइंट हमने अभी डिस्कस किए थे कि सर, एसी Drive जब मैं यूज करता हूँ तो आप कहीं पे भी जाइए, इंडस्ट्री में जाइए, कमर्शियल लेवल पे, डोमेस्टिक लेवल पे या कहीं पे भी आपको एसी सप्लाई इजीली मिलेगा, because that is universally accepted, है ना। सिंगल फेज तो मिल ही जाएगा सर, एटलीस्ट थ्री फेज का तो नहीं बता सकते, थ्री फेज एक स्पेसिफिक जगह अवेलेबल होगा इंडस्ट्रीज में वगैरह, but single phase motor as a drive use कर सकते हैं हम on the basis of single phase supply, है ना। <coughs> तो ये हमारा एडवांटेज है एसी Drive का। बट DC मोटर में first of all you have to make arrangement for rectifier.
है ना, जहाँ पे हमारा कॉस्ट इन्वॉल्व हो रहा है। रेक्टिफायर के बिना सर आप डीसी Drive को नहीं चला सकते, समझ में आ रहा है? तो ये हमारे चार से पाँच एडवांटेजेस है कि उसका सिंपल और रॉबस्ट डिजाइन है, है ना। एसी मोटर का जैसे अपन ने स्क्वेरल केज अगर आपको याद होगा तो स्क्वेरल केज इंडक्शन मोटर का बहुत रिजिड कंस्ट्रक्शन होता है, यस और नो, है ना। रोटर हमारा वाइंडिंग की जगह एक सॉलिड बार्स के फॉर्म में होता है, पता है सबको, याद आ रहा है? The rotor of squirrel cage induction motor it is always in solid bar form, winding जो होती है उसकी, तो उसका जो कंस्ट्रक्शन होता है कंपैरेटिवली बहुत सॉलिड और बहुत रिजिड होता है, यानी that is nearly unbreakable अपन बोल सकते हैं ना। आप उसको ऐसे हैमरिंग भी करोगे तो भी वो रोटर को कुछ फर्क नहीं पड़ता। सो इसलिए हम बोलते हैं that is very rigid in construction, है ना। Cost point of view inexpensive है, high power to weight ratio, या आप नोट डाउन कर सकते हैं बेटा पॉइंट, अगर आप स्क्रीनशॉट ले रहे हैं या नोट डाउन कर सकते हैं, क्योंकि आपकी बाद में एग्जाम होगी, ध्यान में रखो, है ना। <coughs> What is been told, we are been told to conduct the MCQ based test again, है ना, टिल इवनिंग और कल मॉर्निंग जो भी हुए, तो उसके बेस पे एग्जाम होगी एमसीक्यू आपके, आ, क्या बोल सकते हैं, ये जो अपना ब्रिज कोर्स का अपन ले रहे हैं, तीन चार दिन का जो भी बेसिक्स ले रहे हैं, समझ में आ रहा है क्या सबको, है ना? नहीं तो अपन क्या करेंगे sir, we can listen it as per the pravachan, as like every time we use to do, है ना। It is not a pravachan. सो ये चीज हमें नोट डाउन करना है, समझना है, तो सो that जो क्वेश्चंस मैं पुटअप करूँगा वो उसका आंसर्स आपको एमसीक्यू में देना पड़ेगा। ओके, अब यहाँ सर ये मैंने कंपेयर कर ले कि फिर जहाँ पे रफ एंड टफ यूज है, अगर हम क्या बोल सकते हैं, जो निष्कर्ष बोलते हैं ना, आउटकम, है ना, अगर हम फाइनल डिसीजन मोड पे अगर जाते हैं तो ऐसा कोई एप्लीकेशन जहाँ पे रफ एंड टफ यूज मुझे चाहिए, वहाँ पे हम हमेशा एसी Drive यूज करते हैं। समझ में आ रहा है? जहाँ पे कॉस्टिंग हमारा फैक्टर है, जहाँ पे हमारा रफ एंड टफ यूज हमारा फैक्टर है, है ना, जहाँ पे मेंटेनेंस या फिर हमारा ये जो high power to weight ratio, ये हमारे फैक्टर्स कंसिडरेशन में है, वहाँ पे हम हमेशा AC drive motor, AC motor as a drive करके यूज करते हैं। समझ में आ रहा है? <coughs> बट ऐसे भी बहुत सारे एप्लीकेशन है सर जहाँ पे इसके अलावा हमारे दूसरे फैक्टर कंसिडरेशन में लिए जाते हैं। जैसे कि हम एक ऐसा कोई एप्लीकेशन है जहाँ पे हमें फ्लेक्सिबल स्पीड कंट्रोल चाहिए, हमें स्पीड कंट्रोल जो करते हैं ना मोटर का, है ना, उसमें भी नंबर ऑफ टेक्निक्स अवेलेबल होते हैं, तो वो मोटर का स्पीड कंट्रोल हमारा बहुत फ्लेक्सिबल या बहुत फाइन होना चाहिए, है ना। हमने उसका स्पीड एकदम मैक्सिमम से लेके एकदम इनिशियल या जीरो स्पीड के तक हमने उसको कंट्रोल करते आना चाहिए। ऐसे टेक्निक्स हमारे पास अवेलेबल होनी चाहिए। तो और उसके साथ साथ जो भी एप्लीकेशन में हम उसको यूज कर रहे हैं वहाँ पे हमें स्टार्टिंग टॉर्क, इनिशियल टॉर्क जो बोलते हैं, वो स्टार्टिंग टॉर्क की रिक्वायरमेंट भी हायर साइड में चाहिए रहती है ना। आपने अगर सीरीज मोटर पढ़े होंगे, सीरीज मोटर का एप्लीकेशन अगर आपको याद होगा तो ओवरहेड ट्रेन्स में वगैरह या फिर लिफ्ट्स में वगैरह, है ना, हॉइस्ट में वगैरह हम सीरीज मोटर यूज करते हैं। समझ में आ रहा है? तो जहाँ पे हमें स्टार्टिंग टॉर्क भी हाई चाहिए और जहाँ पे हमें स्पीड भी एक फ्लेक्सिबल लिमिट में कंट्रोल कर, करना हमारी रिक्वायरमेंट होती है, वैसे जगह हम DC motor as a drive करके इंप्लीमेंट करते हैं। समझ में आ रहा है दोनों आपको दोनों का डिफरेंस? एसी मोटर हम कहाँ इंप्लीमेंट करेंगे सर? जहाँ पे एकदम रफ एंड टफ यूज होगा, जहाँ पे हमारा high power to weight ratio हमें लगेगा, ठीक है, जहाँ पे हमारा कॉस्ट पॉइंट ऑफ व्यू हमारा मेजर कंसिडरेशन है, वहाँ पे क्या लगेगा? AC Drive. और जहाँ पे इनिशियल हाई स्टार्टिंग टॉर्क चाहिए और जहाँ पे स्पीड कंट्रोल भी बहुत फ्लेक्सिबल हमें चाहिए, क्योंकि DC मोटर में है वैसे हमारे पास वो टेक्निक्स अवेलेबल है, है ना, डे बाय डे बहुत मॉडिफिकेशंस हमारे आए हैं स्पीड कंट्रोल्स में। हम थायरिस्टर कंट्रोल, आईजीबीटी कंट्रोल, है ना, जो सॉलिड स्टेट डिवाइसेस होते हैं उसके थ्रू भी हम मोटर की स्पीड कंट्रोल कर सकते हैं। ये चीज पता है आपको? हमें कन्वेंशनल मेथड याद है sir, flux control, armature control, है ना, वोल्टेज कंट्रोल मेथड्स, ये हमारे मशीन्स में यूज होते हैं। यस और no? These are very conventional methods जो हम हमारे सिलेबस में यूज करते हैं, है ना?
Yes sir.
हाँ सर, चैट बॉक्स में रिप्लेस रिप्लाई करना है सो that, और otherwise I I will understand all of you are having a sleep, है ना, आफ्टरनून स्लीप। यस डाल, यस सर डालने में या वाई डालने में आपको कुछ ज्यादा तकलीफ नहीं होनी चाहिए, ऐसे मुझे लगता है, है कि नहीं? हमें कुछ लिखना नहीं है, हमें सिर्फ समझना है चीजें। <clears throat> तो ये मेरा कंपैरेटिव स्टेटमेंट आपको ध्यान में रखना है, है ना। तो उसके अलावा एक, एक कम्यूटेशन का फैक्टर भी है। अभी आपने कम्यूटेशन पढ़ा होगा मे बी फोर्थ सेम में, कितना याद है I don't know, है ना। जब DC मोटर की हम बात करते हैं तो वो कम्यूटेशन होता है, है ना। तो वो कम्यूटेशन की वजह से कम्यूटेटर यूज करते हैं ना DC मोटर में अपन, तो कम्यूटेशन के केस में हमें वो मेंटेनेंस ज्यादा बढ़ जाता है ना कभी कभी, क्योंकि अगर लोड ज्यादा है या फिर आपके ब्रश कांटेक्ट का जो ब्रशेस होते हैं उसका अगर कम्यूटेटर सेगमेंट पे कांटेक्ट अच्छा नहीं है तो वहाँ पे स्पार्किंग प्रोड्यूस होती है। समझ में आ रहा है? तो वो because of that sparking, because of poor commutation हमारा मेंटेनेंस बढ़ जाता है DC Drive में या DC मोटर में। समझ में आ रहा है? जो हमारे एसी मोटर में ये डिफिकल्टी नहीं है, DC मोटर में ये डिफिकल्टी आती है कम्यूटेशन की, हमारे एसी मोटर में ये डिफिकल्टी नहीं आती, ठीक है। तो ये हमारा एक जनरल कंपैरेटिव स्टेटमेंट था जहाँ पे हमें एसी और DC मोटर को या Drive को हमें सिलेक्ट करना है, है ना। अभी जैसे मैंने बताया कि कन्वेंशनल मेथड्स है, तो कन्वेंशनल मेथड्स के पॉइंट ऑफ व्यू से हमारे पास मॉडिफिकेशंस आजकल में चलते रहते हैं, तो अलग-अलग कन्वर्टर टेक्नोलॉजीज हम जनरली यूज करते हैं। समझ में आ रहा है ना? तो जहाँ तक DC Drive के केस में अगर हम बात कर रहे हैं तो उसमें कन्वर्टर टेक्नोलॉजी जो है वो हमारी वेल एस्टेब्लिश्ड है इसके पहले, जैसे मैंने बोला कि थायरिस्टर कंट्रोल, आईजीबीटी कंट्रोल है ना, other solid state devices use होते हैं, ठीक है। तो एसी मोटर में वैसे वो जो टेक्नोलॉजी है वो that is being still under development, वो हमारा ऑनगोइंग प्रोसेस है। तो वो वो फाइन और सुपेरियर स्पीड कंट्रोल जो है वो हमें डीसी Drive के केस में मिलता है, जो एसी Drive में हमारे पास आ, क्या बोल सकते हैं कंपैरेटिवली उतना इफेक्टिविटी उसकी नहीं है। समझ में आ रहा है? तो ऐसे बहुत सारे फैक्टर है। एक स्पीड कंट्रोल का भी फैक्टर हम ले सकते हैं, जैसे मैंने बोला कि भाई जहाँ पे इंडक्शन मोटर में अगर आप देखोगे वो हमारा flexible speed control DC motor का एडवांटेज है सर, लेकिन वही हमारा एसी मोटर का इंडक्शन मोटर का डिसएडवांटेज बन जाता है। अगर आपने देखे होगे इंडक्शन मोटर के केस में तो उसका अगर आप स्पीड कंट्रोल करने जाओगे या उसको स्पीड को वैरी करने जाओगे फ्रॉम मैक्सिमम और हायर टू लोअर, तो उस केस में मोटर की इफिशियंसी बहुत आ, आ, क्या बोल सकते हैं एडवर्सली अफेक्ट होती है, है ना। <coughs> उसमें स्टेटर वोल्टेज कंट्रोल होता है, रोटर रेजिस्टेंस कंट्रोल होता है। तो ये कन्वेंशनल मेथड के थ्रू भी अगर आप स्पीड कंट्रोल करोगे तो मोटर की इफिशियंसी बहुत ज्यादा अफेक्ट होती है। समझ में आ रहा है? डीसी मोटर के केस में ऐसा नहीं है। डीसी मोटर के केस में आप उसकी मैक्सिमम टू लोअर साइड में स्पीड कंट्रोल कर सकते हो। तो ये हमारी एक कंपैरेटिव स्टेटमेंट है एसी और डीसी मोटर के केस में। समझ में आ रहा है? I hope you have understood all those points जो मैंने यहाँ पे अभी बताया है। यस और no, the comparison between AC and DC drive, है ना। तो आपको बेसिक के केस में बस वो Drive का हमें डेफिनेशन समझना है, एसी डीसी Drive का कंपैरेटिव स्टेटमेंट समझना है, किसके क्या एडवांटेजेस है, किसका सिलेक्शन क्राइटेरिया क्या है, ये सारी चीजें समझना है, ठीक है। ओके, now जैसे हम आगे की बात करते हैं ना सर, एक ही दिन बड़ा बम्बार्डमेंट हो जाता है, वैसे सेशन हमारा आधे आधे घंटे का ही है, है ना। आ, आगे जैसे मैंने बोला, I I will I wish to share the what to say syllabus page with you, so that you can download it from university site also, but क्या क्या कंटेंट्स हमें पढ़ना है उसके अंडर में वो आप देख सकते हैं ना। आपको दिख रहा है क्या? <coughs> सिलेबस का पेज दिख रहा है?
Yes sir.
हाँ, ओके। सो देखो, एक शॉर्ट में हम एक एक छोटा सा समरी समझ लेते हैं कि हमें क्या क्या कंटेंट्स पढ़ने हैं ना।
Yes sir.
जैसे यूनिट वन की आप बात करोगे तो एज I said उसमें हमें एसी डीसी Drive का उसका ब्लॉक डायग्राम पढ़ना है, है ना। एसी Drive का उसके Drive के टाइप्स पढ़ने हैं। बाद में we have to deal with the speed torque characteristics of different motors, जैसे डीसी motors की हम बात कर रहे हैं ना स्पेशली।
सीरीज़ शंट और कंपाउंड मोटर की कैरेक्टरिस्टिक्स होती है टॉर्क आर्मेचर करंट है ना speed armature current speed torque characteristics बाद में उसके रनिंग ब्रेकिंग और स्पीड कंट्रोल मेथड्स भी देखना, ये हमारे यूनिट वन का कंटेंट है। जहाँ तक यूनिट टू की बात हम कर रहे हैं तो उसमें हमें <clears throat> अलग अलग ड्यूटी साइकिल्स और ड्यूटीज़ देखना है। जैसे फ्लाईव्हील का कंसेप्ट है ना, वो उसमें कंटिन्यूअस और इंटरमिटेंट पीरियोडिक ड्यूटीज़ जो है फ्लाईव्हील्स के, उसके बेस पे न्यूमेरिकल्स और वो कंटेंट हमें देखना है। यूनिट थ्री के अंडर में we are having the PLC है ना, उसका प्रोग्रामिंग ELECTRICAL Drives में कैसा उसका इंटरफेसिंग किया जाता है है ना, आपने देखा होगा बहुत सारे सीएनसी मशीन्स होते हैं इंडस्ट्री में यूज़ करते हैं तो उसका हमारे पीएलसी के साथ ही या फिर पीएलसी ड्राइव्स के थ्रू ही हम उसको कंट्रोल कराते हैं, है ना, जो भी सॉइंग ऑपरेशन जो भी ड्रिलिंग ऑपरेशन या जो भी ऑपरेशन यूज़ होता है सीएनसी मशीन्स में that is everything it is been control through PLC तो वो यूनिट थ्री का अंडर में कंटेंट होगा। यूनिट नंबर फोर के केस में we have to deal with the AC DC contactors and relays है ना एचवी कॉन्टेक्टर उसका कंट्रोल सर्किट उसका पावर सर्किट है ना, उसका ब्रेकिंग और ऑटोमेटिक स्टार्टिंग मेथड्स ये इंडक्शन मोटर का भी, है ना कंट्रोल पैनल डिज़ाइनिंग ये सारी चीज़ें हमें पढ़ना है कॉन्टेक्टर के केस में। यूनिट नंबर फाइव के अंडर में we have to specifically deal with the traction motors है ना, जो हमारे ट्रेन में वगैरह या बाकी अदर जगह यूज़ होते हैं, उसकी कैरेक्टरिस्टिक्स ट्रैक्शन motors का कंट्रोल और पावर सर्किट है ना? And numericals on starting and braking of traction motors तो ये भी हमारा यूनिट का पार्ट है। एंड लास्टली <coughs> जो इंडस्ट्रीज़ में हम Drive यूज़ करते हैं, है ना तो उसका along with the manual control we have the digital control techniques also है ना इलेक्ट्रिक motors के। रिसेंट में आपने इलेक्ट्रिक व्हीकल सुने होंगे, है ना तो वैसे डिजिटल कंट्रोल मेथड्स भी होते हैं हमारे ELECTRICAL motors के तो उसका ब्लॉक अरेंजमेंट उसका comparison general conventional methods control techniques के साथ हमें करना है। तो ये सारे कंटेंट्स हमारे सिलेबस के हैं, है ना? Contactor relays braking control running techniques braking method starting methods ये इसीलिए हमने यूनिट का नाम, हमारे सब्जेक्ट का जो नाम दिया है that is ED and C TC है ना? ELECTRICAL Drives and their control समझ में आ रहा है? तो ये सारे कंटेंट्स हमें पढ़ना है। तो उसके लिए बुक हमारी सोनी भटनागर की बुक है, बहुत बढ़िया बुक है, जिसमें आपको इन डिटेल और इन डेप्थ सिलेबस कंटेंट्स दिया है है ना? या उसके अलावा स्पेसिफिक हम बाकी मोटर से की भी बुक यूज़ कर सकते हैं फॉर बेसिक रेफरेंस ठीक है? तो इसमें ये industrial magnetic control of industrial motors Hanuman की एच प्रताप की और सोनी गुप्ता भटनागर, है ना? भटनागर की बुक सबसे ज़्यादा अच्छी है तो ये आप यूज़ कर सकते हैं, ठीक है?
तो I hope पहला हमारा आज का बड़ा इंट्रोडक्टरी लेक्चर था, है ना? तो उसमें बेसिक्स आपको चीजें ही ध्यान में रखना है सर, हमें ज्यादा इन डिटेल जाना नहीं है। We should understood the subject name, what are the syllabus contents, ठीक है। एंड uh, जैसे मैंने बोला है बेसिक डेफिनेशन ऑफ Drive और उसका एसी DC Drive का comparative statement, it is more than enough. इतना तो हमें समझ में आ गया sir. I hope you you must have taken the screenshot और you must have noted down the point advantages of AC Drive. Yes और नो? इतना समझ में आ गया? Okay fine. So I hope you have understood it. तो अगले क्लास में हम थोड़ा सा और इन डिटेल जाएँगे, थोड़ा सा कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ motors की तरफ, है ना। और, uh, जैसे इंडस्ट्रियल, uh, क्या बोल सकते हैं उसका, इंडस्ट्रियल पर्सपेक्टिव क्या है, है ना, इंडस्ट्रियल लेवल पे कैसे ड्राइव्स को यूज किया जाता है, है ना, उसका ब्लॉक डायग्राम क्या है, वो सारी चीजें थोड़ा बेसिक्स हम पढ़ेंगे कल के क्लास में, ठीक है। तो ये अटेंडेंस लिंक, अ, मैंने फ्लोट किया है, ये अटेंडेंस लिंक आप भर दीजिए। And, uh, uh, maybe till evening आपको अगर M-, MCQ की लिंक अगर सर्कुलेट होती है तो वो बेसिक क्वेश्चंस रहेंगे, आठ दस क्वेश्चन जो भी है उसको आपको आंसर करना पड़ेगा। समझ में आ रहा है? Is it clear to everyone? This will be ongoing process. जब तक सर, अ, जब तक हमारा रेगुलर क्लासेस शुरू नहीं होगा तब तक हमें ये कंटिन्यू करना पड़ेगा, ठीक है। एक हमारा हाफ एन आवर का फोर्टी मिनट्स का क्लास होते रहेगा, उसके बाद फिर आपका एक, अ, जनरल एमसीक्यू टेस्ट होगा। जैसे सर ने बोला है कि जब तक यूनिवर्सिटी के एग्जाम्स का डेट नहीं आता तब तक ये आपका प्रोसेस चलेगा, तब तक क्लासेस हमारी चलेंगी, ठीक है। So thank you guys, thank you all for being connected after so many days. So कल कंटिन्यू करते हैं। I hope, uh, कल इतने ही लोग कनेक्ट होंगे, तीस, thirty, thirty two, thirty four लोग, है ना। नया सब्जेक्ट है, इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट है, will continue with it, है ना। लोग लेट ज्वाइन होते हैं, अ, जैसे लिंक आपको भेजा जाता है बेटा तब से तभी आपको कनेक्ट होना है ना। Half an hour forty minutes का सेशन होगा, उसमें अपन ज्यादा टाइम तो कंटिन्यू नहीं कर सकते क्योंकि हमें डायरेक्ट सेकेंडरी का भी क्लासेस लेना है, बाकी दूसरे भी क्लासेस होते हैं, right. Okay, thank you guys, thank you. हाँ बोलो सारंग।
सर हेलो सर, ये लाइब्रेरी में अवेलेबल है क्या?
हाँ सारंग बोलिए। बुक्स क्या? बुक्स, बुक्स, बुक्स बोल रहे हैं क्या?
हेलो
बुक्स बोल रहे हैं क्या?
बुक्स, हाँ सर।
हाँ हाँ बुक्स अवेलेबल है ना। अगर आप फिजिकली कॉलेज जाते हो तो लाइब्रेरी में सोनी भटनागर गुप्ता की बुक है ना, अच्छी बुक है, वो मिल जाएँगी आपको वहाँ से, है ना। या आप थोड़ा सा ऑनलाइन पीडीएफ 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 वगैरह भी जनरेट, अ, आप ले सकते हैं।
ओके
अगर मेरे पास अगर रहेगा तो मैं देखता हूँ, आपको भेज दूँगा वैसे फिर, है ना। चलो कल के क्लास में ज्वाइन होना है आज से सब लोग।
ओके सर।
Thank you for today.